ऐसे ड्राबने गैटास वाले लोग बच्चे अंकल अंटी आपने देखे ही होंगे मन में सवाल भी आता को कौन है यह सब और यह सब क्यों कर रहे है क्या यह सब किसी फैसन कॉम्पडिशन का हिस्सा है या किसी हॉरर मूवी के लिए ऐसा मेकप किये हुए है तो चलिए जानते हैं ना तो यह किसी फैसन कॉम्पडिशन का हिस्सा है और ना ही किसी अपकमिंग हॉरर मूवी के लिए इन लोग ने ऐसा मेकप किया होता है दरसल एह लोग अपने एक फैस्टिवल सेलिवेट कर रहे होते हैं हैलोवीन हां आपने कई बारी सुना ही होगा इस फैस्टिवल के बारे में हलोवीन दरसल एक वेस्टन कल्चर का फैस्टिवल है हलोवीन की शुर्वात आइलन और स्कॉट लैन से मानी जाती है वेस्टन कल्चर का तेवार है तो जाहिसी बात है ऐसा ही दरहम से जड़ा हुआ होगा ही हेलोबीन का इतियास करीब 2000 साल से भी ज़्यादा पुराना है कई साल पहले तो लोग इसको All Sands Day के नाम से मनाते थे और एक अक्टूबर की जगा एक नमबर को इस फेस्टिवल को सैलिवरेट किया जाता था समय के बदलाव के साथ All Sands Day ने हेलोबीन का रूप ले लिया इस दिन बच्चों समय सभी लोग भूतों जैसे ड्राबने मेकप करते हैं और भूतों जैसे कपड़े पहनते हैं जुड़ा हुआ होना है क्योंकि लोगों का मानना है इस दिन पर स्वर्ग और नर्ग से बहुत सी आत्मा प्रद्वी पर आती हैं और लोगों को ऐसा करते देख उनको सांती मिलती है यहां तक कि सभी लोग बड़े बड़े कद्वों को ड्राबनी सकलों में काट कर इनके अंदर जलती हुई मौमबतिया लाइट रखकर अपने घर के बहार आंगन में रखते हैं और इन कद्वों को पेड़ों पर भी लटका दिया जाता है और अगले दिन फेस्टिवल खतम होने के बाद ही इन कद्वों को जमिन में दफना दिया जाता है इन लाल्टेंज जैंसे कद्वों को घर के बाहर रखने और पेड़ों पर लटकाने की बज़ा उस दिन धरती पर आए उनके मरत परीजनों की आत्माओं के अंधिरे को दूर करके उनको आगे का रास्ता दिखाने का होता है और इस तोहर के पीछे एक और मसूर कहानी है कंजूस जैक की जिसको ऐसे ही कद्वों के साहरे लाल्टेंग बनानी पड़ी थी और इस कहानी को लोग जैक और लाल्टेंग के नाम से जानते है कहानी की सुरовत होती है आरिलेंड की झोटे से गाउं से जहां जैक नाम का एक वेकती रहता था वह पेसे से लोहर का काम करता था और एक नॉर्मल सी लाइब जीता था इसके साथ ही उसकी एक बुरी आदत थी सराफ पीने की और इस बुरी आदत के चलते सराफ के नसे में लोगों को कई बारी बुरा भलावी बोल देता था लोग भी उससे बहुत परेसान रहते थे इसके लावा उसकी एक और आदत थी वह बहुत ही चालाक और कंजूस आदमी था आम भासा में कहें तो वह बस दूसरों से लेना जानता था और देना कुछ ने इस आदत के चलते लोगों ने उसका नाम ही कंजूस जैक रख दिया था कंजूस जैक एक बार कहीं से अपने गाउं की तरफ लोट रहा था तभी जंगल के रास्ते उसको एक ड्राबना सैतान दिखाई देता है और जैक उसको देखकर बहुत ही ज़्यादा डर जाता है और मन ही मन सोचता है एह उसका आखरी दिन है इतने में सैतान उससे उसकी आत्मा मांगने लगता है जैक चालाकी से बोलता है मेरी आक्री एक्षा तो जान लो सैतान भी उसकी बातों में आकर उसकी आक्री एक्षा पूछ लेता है तो जैक बोलता है उसको आक्री बार सराब पीनी है सैतान भी बात मान जाता है और दोनों पास में एक सराव के अड़े पर जाकर सराव पीने लगते हैं जैक एक के बाद एक बोतल पीता गया आक्सी बोतल पीने के बाद जैक उस सैतान को बोलता है कि उसके पास इस सराव का बिल देने के पैसे नहीं है क्या तुम एक सौने का सिक्का बन सकते हो ताकि मैं इसे दुकानदार को दे कर इस बिल को चुका सकूँ इस बिल को चुकाने के बाद मैं तुम्हे अपनी आत्मा दे दूँगा सैतान भी ऐसा करने को तैयार हो जाता है पर सैतान जैसे ही सिक्का बनता है जैक अपनी जैप से एक क्रॉस निकाल कर उस सिक्के पर रख देता है और सैतान को इस से बहुत तकलीफ होती है और भाई जैक से अपने आपको छुड़ाने की बिंती करने लगता है और जैक उस सैतान के सामने सर्थ रखता है कि मैं तुम को तभी आजात करूँगा जब तुम दस सालों तक मेरी आत्मा को मुझसे नहीं लोगे और सैतान जैक की यह बात भी मान लेता है और जैक अपनी लाइफ पहले जैसे बुजारने लगता है मगर दस साल बीतने के बाद भैस सैतान जैक के सामने फिर आ जाता है और जैक से उसकी आत्मा मांगने लगता है जैक फिर अपनी चाल चलते हुए बोलता है कि मुझे बहुत भूग लगी है क्या तुम उस पेर पे चड़के मेरे लिए सेब तोड सकते हो मेरी यह आकरी चप पूरी कर सकते हो तो सैतान फिर एक बाद जैक की बातों में आ जाता है और सेब तोडने के लिए पेर पर चड़ जाता है पर जैसे ही सैतान पेर पर चड़ता है गंजू जैक फिर उसी क्रोस को निकाल कर बेड़ से लगा देता है सैतान उसी पेड़ से चिपका रह जाता है और तड़पने लगता है फिर जैक से छोड़ने के लिए गुजारिस करता है जैक फिर से सैतान के सामने सर्थ रखता है तुम मेरी आत्मा कभी नहीं लोगे तो ही मैं तुमको यहां से आजाद करूँगा और सैतान के सामने कोई रास्ता ना होते हुए वहे जैक की यह बात मान लेता है और जैक क्रॉस को हटा कर सैतान को बेड़ से आजाद कर देता है और सैतान बहां से गायब हो जाता है कुछ सालों बाद ज्यादा सराप पीने की वज़े से जैक की मृत्य हो जाती है और बहे स्वर्गी की तरफ बढ़ने लगता है पर स्वर्गी की गेट पर ही उसको रोक दिया जाता है क्योंकि उसने चल कपट लोगों को गाली देना बुरा भला बोलना इस सबी गलत कामों के चलते उसने एक पापी का जीवन बतीत कर लिया था इस बज़े से उसको स्वर्ग में जाने की इजाज़त नहीं मिलती है और जैक को नर्ग का रास्ता दिखा दिया जाता है जैसे ही जैक नर्ग के गेट पर पहुंचता है उसको वहाँ वही सैतान मिलता है जो धर्ती पर उससे उसकी आत्मा मांगने के लिए आता था और Jack की आत्मा अब उस सैथान के सामने ही थी Jack जैसे ही नर्ग के अंदर गुषने लगता है वह सैथान उसका रास्ता रोक देता है और बोलता है तुम अंदर नहीं जासकते क्योंकि मैंने तुमसे वादा किया था कि तुमारी आत्मा कभी नहीं लूँगा और है नर्क भी मेरा है मैं तुमको अंदर नहीं ले सकता फिर जैक बोलता है सुर्ग में भी नहीं जा सकता नर्क में भी नहीं तो मैं जाओं कहां तो सैतान उसको बोलता है तुम अपना सुर्ग या नर्क खुद ढून लो और जैक पापस लोटने लगता है सैतान को जैक पर दया आती है कि इतने अन्धेरे में बहे कैसे कहीं जाएगा सैतान जैक को नर्क से कुछ अंगारे उठा कर दे देता है और कहता है इनकी रोशनी का सहरा लेकर तुम अपना स्वर्ग या नर्क डूंड सकते हो और जैक उनंगारों को लेकर धर्ती पर आ जाता है और एक कद्दू को बीच से काट कर उनंगारों को कद्दू में डाल देता है और उस कद्दू के लाल्टेन के सारे वह यहाँ वहाँ धर्ती पर भटगने लगता है कई लोगों का कहना है वह रोसनी अब भी जंगलों में दिखती है सौर्ग और नर्ग की तलास में कद्दू से बनाई हुई लाल्टेन को जैक और लाल्टेन का नाम दिया गया और इसको लोग हेलोवीन भी बोलते हैं और लोगों ने भी जैको लाल्टिन बनाना चालू कर दिया इन कद्यों को और भी नएने तरीकों से काट कर इसको कई और ड्राबनी सकलो वाले जैको लाल्टिन बनाने लगे और इसके चलती ही हैलोवीन फेस्टिवाल सेलिबरेट किया जाने लगा